Rana Naidu नाम से Netflix पर एक सीरीज आई है, 10 एपिसोड एंड हर एपिसोड की लेंथ लगभग 45-50 मिनट की। मतलब आपको ये सीरीज देखने के लिए या बिंज वॉच करने के लिए कम से कम अपने लाइफ के साढ़े सात घंटे देने पड़ेंगे। पर क्या ये साढ़े सात घंटे वर्थ है? आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Rana Naidu सीरीज एक remake है American drama series ray Donovan का। हालांकि मैंने वो देखी नहीं है तो कंपेयर नहीं कर सकता, बट सीरीज के स्टार्टिंग के पांच दस मिनट में ही आपको पता लग जाएगा कि सीरीज किस लेवल के एडल्ट सीन आपको दिखाने वाली है। फर्स्ट एपिसोड का पहले पांच मिनट का सीन इतना ग्रॉस है कि I can't explain कि वो ये सब कैसे दिखा सकते हैं। उसके बाद तो मानो हर एपिसोड में न्यूडिटी, इंटीमेट सीन वगैरह सब चलता रहेगा। सीरीज के 90% कैरेक्टर्स ठरकी है जिनका सेक्स सीन आपको दिखाया जाएगा। और इतना सब बताने के बाद ये अलग से बताने की जरूरत नहीं है कि आप इसे फैमिली के साथ बिल्कुल भी नहीं देख सकते। लास्ट के तीन एपिसोड छोड़ दे तो इसके हर एक एपिसोड में कम से कम एक कम से कम एक सीन तो वैसे वाला ही मिलेगा। बाकी ये था इस सीरीज का एक अलग एस्पेक्ट जो सेक्रेड गेम्स में भी था, जो मिर्जापुर में भी था, बट इन दोनों सीरीज ने फिर भी अपने पॉपुलैरिटी के झंडे गाड़ ही दिए थे, जो पोटेंशियल Rana Naidu में भी है। मैंने देखा कि बहुत से लोगों ने सीरीज को पूरा न देखते हुए इसका review दे दिया है and that is totally not fair enough to जज the series. Series में Rana Naidu नाम का एक शख्स है जिसे लोग फिक्सर फॉर the Stars कहते हैं। किसी सेलिब्रिटी के लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है तो राणा वो फिक्स कर ही देता है। तो ऐसे बहुत से सेलिब्रिटीज एंड उनके बहुत से प्रॉब्लम्स आपको इसमें दिखाए जाएंगे, पर साथ साथ साइमल्टेनियसली राणा के लाइफ की भी पर्सनल स्टोरी भी चलती रहती है। जो लोगों के प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व कर सकता है वो खुद के फैमिली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में कमजोर पड़ते जाता है। और ऊपर से एंट्री होती है उसी के फादर की, जिससे वो नफरत करता है। अब राणा अपने बाप से नफरत क्यों करता है और स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है वो आपको सीरीज में देखने को मिलेगा। पर साथ ही साथ इस सीरीज से बहुत से एक्टर्स की एक दूसरी साइड हमें देखने को मिलेगी। एंड ऑफ कोर्स कुछ लोग इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे कि उनके फेवरेट एक्टर्स इतना गाली कैसे दे सकते हैं। गाली तो छोड़ो, पर इतना ज्यादा इंटीमेट सीन्स not acceptable. मतलब Rana Daggubati, Vyankatesh, गौरव चोपड़ा, आशीष विद्यार्थी, एक वो एमएलए है, इन सब के इंटीमेट सीन्स आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही फर्स्ट एपिसोड में ही एक लेस्बियन सीन भी है। तो ऐसे वैसे कैसे कैसे सीन्स दिखाने में इन्होंने कोई कसरत नहीं छोड़ी है। बाकी स्टोरी लाइन में ग्रिप तो है और अगर आपको ऐसे शोज पसंद है तो आपको सीट से बांधे भी रखेगी। एक जो सबसे अच्छी बात मुझे इस सीरीज की लगी वो है इस फिल्म की बोली भाषा, जो हिंदी तो है लेकिन बहुत से कैरेक्टर्स इसमें हैदराबादी हिंदी में बोलते हुए नजर आ रहे हैं। लाइक क्या बात कर रहा मियां, माँ की किरकिरी, बैगन की बात को करो, हौला है क्या, उधर काय को जाती तुम, घबराओ नको, लाइट लो यारो, क्या मस्त पैखाने में तैखाना बनाया मामा, बैगन पकड़ मेरा।
आई I mean mean, ऐसे ऐसे वर्ड्स है जो स्टार्टिंग में आपको थोड़ा फनी लगेंगे, फिर उसकी आदत हो जाएंगी। और कुछ एक डायलॉग्स भी ऐसे ही लिखे गए हैं जिसको सुनने के बाद मजा तो आएगा लेकिन अकेले में। तो ओवरऑल देखते हुए मुझे ऐसा फील हुआ कि अश्लीलता का रेशो स्टोरी के मुकाबले थोड़ा कम होता तो सीरीज काफी अच्छी निकल सकती थी। बहुत सारे सीन्स ऐसे भी है जिसको ना भी दिखाते तो भी फर्क नहीं पड़ता था। एंडिंग इस सीरीज की बहुत अच्छी है एंड उन्होंने ये तो श्योर कर दिया है कि इसका दूसरा सीजन भी आएगा। बाकी मेरी तरफ से Rana Naidu के सीजन वन को थ्री आउट ऑफ फाइव Stars. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।